ना स्री दनेश अली वंस यू मिस्ट पर थेंक यू वरी मच चैर परसंट सर पर अलावविंगी तू स्पीक ओन दा नार्कोटिक्स ड्रग्स एंड साइको तुरोपिक सबस्टेंसे अमेंडमेंट बिल ये वैसे तो बहुत छोटा सा बिल है लेकिन क्योंकि हम जानते हैं कि पिछले दिनो देश में जिस तरीके से नार्कोटिक्स के उपर चर्चा हुई और कैई ऐसे केसिस भी सामने आएं इसमें सबसे जो दिक्कत की बात है वो ये है कि इस बिल के पास होने के बाद इसके दूरगामी परिणाम बहुत होंगे क्योंकि we are going to pass this bill from the retrospective effect अब इसमें मेरे से पहले कई learned colleagues ने including सभापती महदया आपने भी इसके बारे में house को enlighten करने की कोशिश की अब मैं समझता हूं कि अधरने वितमंत्री जी यहां बैठी है वो जरूर इसका नोट लेंगी और मैं भी उसी बात को आगे बढ़ाते हुए क्योंकि अगर आज हम इस टाइप का कोई criminal law retrospective effect से पास करते हैं तो कल को यह परंपरा जो है यह बहुत हम गलत परंपरा आज यहां डालने जा रहे हैं मान लीजे अभी तक किसान लोग धरने पर बैटे थे दिल्ली घेर करके उन पर कोई केस हुए आप आने वाले वक्त में एक नया कानून ले आए रिट्रोस्पिक्टिव इफेक्ट से कि दिल्ली के चारों तरफ अगर कोई ऐसा धरना ऐसी कोई पंचाया इस तरीके का डेरा डालो घेरा डालो करेगा तो उसके उपर जो है दस साल की सजा होगी या उसको उम्र कैद होगी या उसको फांसी पर लटकाया जाएगा इस तरीके का रिट्रोस्पेक्टिव एफेक्ट वाला बिल मैं समझता हूँ नहीं लाना चाहिए था बलकि एक कॉंप्रिहेंसिव बिल जो है यहां आना चाहिए हम सब जानते हैं कि इस तरीके से ड्रक्स जो है ड्रक्स मेनस जो है आज सकूल में बड़ी बड़ी जगाओं पर केई religious gatherings में भी होता है इस पर हमें पाबंदी लगानी चाहिए इसको रोकना चाहिए क्योंकि एक बीमारी है और बीमारी का इलाज डाइगनोस के बाद होता है सभापती महुदे मैं आपके मात्यम से यही कहना चाहता हूँ कि हमने देखा किस तरीके से पिछले दिनों Bombay के अंदर Bombay के अंदर Bollywood में Bollywood ने इस देश को पहचान दिलाई है हम अगर कहीं बाहर जाते हैं विदेश में जाते हैं और वहां किसी social gathering में जाते हैं तो हम से पूछा ही घी जाता है अरे आपने शारुक खान की वो फिल्म देखी आपने रितिक रोशन की वो फिल्म देखी आपने आप ने सल्मान खान की वह फिल्म देखी कि अफने बन्ütünा विडिक रिक्टत की वो फिल्म देखी क्या हैँ आप उसमें क्या करूंए मैं आमिर खार हो सल्मान काना हो शारुक खाber रितिक रोशन हो दिलीब कुमार हो अमिता बच्चन हो कोई भी हो सब की पहचान समने पहचान बनाई है मैं सभापति मौदे इस बात मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि हमें बीमारी की जड़ पकड़नी है आप पुरा देश जानता है कि किस तरीके से गुजरात के अंदर मुंद्रापोर्ट पर बीस हजार कर चाहिए आप जिम्मेदार होनी चाहिए आपके Youtube शोर मचाते हैं ये मैं बोलने कड़ा होता हूं अरे इस देशheen में मने प्रधान मंत्री जी तो देश के पोर्ट कहां से सेव होंगे आपके राज भी हम जानते हैं ऐसे समध कि मानने सभापती महोद्य है मैं आपके मात्यम से सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि जो जहां पर हमें इलाज करना है जहां पर हमें रोक लगानी चाहिए कि वहां पर हम नहीं लगा रहे हैं जहां पर टंस अंटस के हिसाफ से गांजा ड्रग्स जो हैं इंपोर्ट हो रही है वहां पर हम कुछ नहीं कर रहे है लेकिन अगर किसी बॉलिवोड स्टार के बच्चे के पास पांच Gramed पकली जाती है वही नहीं पकड़ी गई उसको जो है महीनों महीनों गेल में आप डालके रखते हैं ये इनसाफ नहीं है विसका जो हाउस का एक सेंस है कि आप एक comprehensive bill लाईए और ये जो बीमारी है drugs की इस बीमारी की जड़ में जाईए कि कैसे विदेशों से tons of tons of drugs जो है वो हमारे हिंदुस्तान के अंदर आ रहा है हम मुंदरा पोर्ट पे नहीं रोक पा रहे वो पोर्ट हमने private कर दिये है आजकल private कर दिये हैं तो इसलिए उन वहा को उनको नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के दफ्तर में आप रोज चक्कर लगवाएं महां छोटे-छोटे अधिकारी बैठ करके उनको blackmail करें उनसे वसूली करें यह देश जो है यह सब देख रहा है मैं सभापती मौदे इनी शब्दों के साथ अपनी बात खतम करता इस आगरे के साथ कि एक कॉंप्रिहेंसिव बिल आप लेका है हाउस में जरूर हम इसका समर्तन करेंगे बहुत को शुक्रिया हुआ है